हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन Focus प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। अभी हाल ही में Odisha के बालासोर के निकट एक रेलवे दुर्घटना हुई है और उस दुर्घटना के अंतर्गत कई सारे लोग हताहत हुए हैं, कई सारे लोगों की मृत्यु हुई है। इस घटना से लगभग आप सभी लोग परिचित होंगे क्योंकि इस पर हमने एक वीडियो भी किया है और इससे जुड़ी हुई खबरें पिछले दो तीन दिनों से हम सुन रहे हैं। अब एक सवाल ये होता है कि अगर आपदा ऐसी हो गई, मान लीजिए कोई दुर्घटना हो गई, उसको किस तरह से रोका जा सकता था? क्योंकि दुर्घटना हो जाने के बाद ही इस तरह के सवाल उठते हैं कि आखिर ऐसी दुर्घटना क्यों घटित हुई, ऐसे कौन से हम उपाय अपना सकते थे ताकि इस तरह की किसी भी दुर्घटना को रोका जा सकता था या फिर आने वाले समय में हम ऐसी किसी दुर्घटना को रोक सकेंगे। यहां पर एक नाम आता है kavach system का, जो कि भारतीय रेलवे के द्वारा काफी लंबे समय से अपनाए जाने की प्रक्रिया में है और कुछ क्षेत्रों में इसका उपयोग शुरू भी हो गया है। अब एक सवाल ये आया यहां पर कि क्या kavach system अगर इस रेलवे ट्रैक में मौजूद होता या उन रेलवे के जो भी स्टेशन है वहां पर मौजूद होता और रेलवे प्रणाली उससे जुड़ी हुई होती, तो क्या इस तरह की दुर्घटना से बचा जा सकता था? आज के इस, इस डिस्कशन में हम इस मुद्दे पर बात करेंगे और समझेंगे कि kavach system क्या है, क्योंकि आने वाले समय में इस तरह के जब प्रश्न बनाए जाएंगे कि रेलवे दुर्घटना ऐसी घटित हुई है या आने वाले समय में किस तरह से इस तरह की दुर्घटनाओं को रोका जा सकता है। पिछले कुछ वर्षों में ऐसी घटनाएं घटती चली आ रही हैं, तो जो सुरक्षा के इंतजाम है, यानी कि अगर आपदा प्रबंधन की बात करें तो आप कौन-कौन से उपाय सुझा सकते हैं, जहां पर आएगा तकनीक का रोल और तकनीक के तहत इस kavach system को अगर आप अपने उत्तर में लिख पाते हैं तो काफी बेहतर होगा, क्योंकि जीएस पेपर टू या जीएस पेपर थ्री के जो भी उत्तर आपको लिखने होते हैं मुख्य परीक्षाओं के अंतर्गत, उसमें बहुत जरूरी है कि आप करंट अफेयर्स की चीजों को याद करके चल रहे हों। अब करंट अफेयर्स ऐसा भी है कि आपको जो भी हम प्रोग्राम्स यहाँ पर कर रहे हैं, आपके लिए लेकर के आ रहे हैं, इनसे आप उनको लिख सकते हैं, नोट कर लीजिएगा। उत्तर लिखने का अभ्यास मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि आपको करते रहना चाहिए। टॉपिक पर आते हैं, क्या kavach system Odisha रेल दुर्घटना को रोक सकता था? ये एक सवाल है। इस सवाल का जवाब हमें तब मिलेगा जब हम इस kavach system को समझ पाएंगे, फिर हम बताएंगे कि क्या वाकई ये रोक सकता था या नहीं रोक सकता था। न्यूज है, what is Kavach, could it have prevented the Odisha train tragedy. तो चर्चा में क्यों है, इस पर लगभग आपको पता चल गया होगा कि kavach की चर्चा क्यों की जा रही है, क्योंकि ये kavach जो है इस साल से तैयार नहीं हो रहा है, दो हज़ार बाईस से इसकी खबरें हम सुन रहे हैं। कैसे काम करता है ये समझेंगे, पहला परीक्षण इसका कब किया गया था, क्या इसकी खासियत है, इसको किस तरह से रेलवे में तैनात किया जा रहा है और आने वाले समय में इसको हम कैसे उपयोग करना चाह रहे हैं। इसके अलावा निष्कर्ष क्या हो सकता है, कैसे हम इस पूरे हादसे को देख सकते हैं और क्या उपाय अपना सकते हैं, और एक सवाल जो कि प्रारंभिक परीक्षा में जो तकनीक को लेकर के पूछा जा सकता है वो उपयोग करेंगे। जीएस पेपर थ्री विज्ञान एवं तकनीक का खंड से जुड़ जाएगा। जीएस पेपर थ्री के ही अंतर्गत जो डिजास्टर और डिजास्टर मैनेजमेंट में विज्ञान एवं तकनीक का रोल है, वो आपको यहाँ पर बताना है। इसके अलावा प्रारंभिक परीक्षाओं में भी इसका योगदान होगा, सवाल पूछा जा सकेगा, लेकिन चूँकि प्रारंभिक परीक्षाएँ जो सिविल सेवाओं की हैं वो हो गई हैं। चलिए, तो चर्चा में इसलिए है, यहाँ पर कुछ विजुअल्स हैं जो उस हादसे की घटना को कैप्चर करते हैं और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ट्रेनें किस तरह से पलट गई हैं, अपनी पटरियों से उतर गई हैं। एक ट्रेन मान लीजिए यहाँ से आ रही थी, एक ट्रेन यहाँ से आ रही थी, तो कैसे टक्कर हुई और कैसे इसको हम रोक सकते थे, वही वाली बात आज तकनीक के जरिए हम यहाँ पर समझेंगे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ट्रेनों की स्थिति क्या हो गई है, मतलब ट्रेनें आपस में उलझ गई हैं, एक तरीके से टकरा करके इधर उधर टूट गई हैं। लगभग ऐसा कहा गया है कि 280 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हो चुकी है, 900 से ज्यादा लोग घायल अब तक निकाले जा चुके हैं। ठीक है, अब जो कि Kavach का नाम आया तो kavach kya hai, किस तरह से यहाँ पर योगदान दे सकता है। पहला यह कि एक अत्याधुनिक इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली है, एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है जिसमें आरएफआईडी का इस्तेमाल किया गया है। तो अगर ऐसा लिख करके आ जाए कि क्या इस्तेमाल किया गया है, आपको कह देना हाँ इस्तेमाल किया गया है। इसका मकसद है भारतीय रेलवे में जीरो accident को हासिल करें हम, यानी कि किसी भी तरह से जो दुर्घटनाएँ होती हैं, दुर्घटनाओं के स्तर को जीरो लेवल तक ले आए और सभी दुर्घटनाओं को खत्म कर दें। तो क्या वाकई में इतना कारगर हो सकता है कि हम दुर्घटनाओं को खत्म कर दें? तो एक तरह का ऑटोमेटेड ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम है, यानी कि स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली है, जहाँ पर किसी व्यक्ति को कुछ नहीं करना है, पूरा सिस्टम ऑटोमेटेड तरीके से चलेगा। लेकिन कैसे चलेगा इसको समझते हैं। तो अनुसंधान डिजाइन और मानक संगठन यानी आरडीएसओ ने इसे स्वदेशी रूप से विकसित किया है और भारतीय उद्योग के सहयोग से इसको डेवलप किया गया है। अब सवाल आता है कि कैसे काम करता है। पहले समझ लें कि अगर कोई रेलगाड़ी इस तरह से जा रही है, ज्यादा अच्छी नहीं है, आपको इसी को रेलगाड़ी समझ लेना है, और दो रेलगाड़ियाँ इस तरह से हैं, तो यदि चालक गति प्रतिबंधों के अनुसार ट्रेन को नियंत्रित करने में विफल हो जाए, मतलब कि ये ट्रेन फुल स्पीड से जा रही है और ऐसा होता है कि कुछ समय बाद ट्रेन को धीमा हो जाना चाहिए क्योंकि आने वाले समय में उसको रोका रोका जा सकता है, तो अगर उन स्टेजेस को ड्राइवर ना कर पाए या फिर जो भी लोकोमोटिव पायलट है वो उस चीज को करने में किसी भी कारण से विफल हो, तो ये जो सिस्टम है ऑटोमेटेड तरीके से ब्रेकिंग सिस्टम को एक्टिवेट कर देगा और ट्रेन में ब्रेक लगने शुरू हो जाएँगे। ये एक इसका उदाहरण है, इस पूरी प्रक्रिया के अंतर्गत एक एग्जाम्पल है इसके पूरे तरीके का। तो अगर ये ट्रेन अपने आप धीमे हो जाएगी तो सिंपल सी बात है, इस ट्रेन में भी ये सिस्टम लगा होगा, इसको भी पता चल जाएगा कि आगे चल करके उसी लेन में दूसरी ट्रेन आ रही है, तो ये भी स्वतः धीमी हो जाएगी, अन्यथा इसको धीमा कर दिया जाएगा। इसी तरीके से जो रेलवे के सिग्नल लगे होते हैं उनके अंतर्गत भी इसका योगदान है। जो रेलवे फाटक होते हैं, रेलवे फाटक को के अंतर्गत भी जो दुर्घटनाएँ हैं वो बहुत ज्यादा हो जाती है। कई बार फाटक बंद होने के बाद भी लोग निकल जाते हैं या फिर रेलवे के अंतर्गत ट्रेन गुजर गई और फाटक ना बंद हुआ, तो कई तरीके हो सकते हैं। कई बार कोहरा हो जाता है। तो इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए सिस्टम को विकसित किया गया है। तो कार्यात्मक Kavach प्रणाली से लैस दो इंजनों के बीच टकराव से रोकता है ये सिस्टम। इसमें एक सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल फोर के तहत इसको प्रमाणित किया गया है और दस हज़ार वर्षों में एक त्रुटि होने की संभावना इसके अंतर्गत जताई गई है, यानी सिस्टम को इस तरह के, इस तरह से डिज़ाइन किया गया है। अब लागू होने के बाद कवच दुनिया की सबसे सस्ती स्वचालित ट्रेन टकराव सुरक्षा प्रणाली होगी, क्योंकि अगर आप लागत देखेंगे इस तरह के जो भी सिस्टम विदेशों में चल रहे हैं तो वहाँ पर लगभग दो करोड़ रुपए की लागत आती है प्रति किलोमीटर के हिसाब से। इसमें कितनी आएगी? पचास लाख रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से। तो रेलवे के लिए स्वदेशी तकनीक को बनाए जाने के बाद इसका हम एक्सपोर्ट भी कर पाएँगे उन देशों को जिन्हें सस्ती तकनीक की आवश्यकता है। तो कई सारे ऐसे देश हैं, हमारे पड़ोसी हो सकते हैं या फिर जिनके साथ हमारा व्यापार है, तो भारत इस तकनीक का निर्यातक भी बन जाएगा। अब यहाँ पर आपको इस सिस्टम को अगर आप चाहें तो ऐसे समझ सकते हैं, जो पीछे हमने दो ट्रेन बना करके देखा था, यहाँ पर भी वही दो ट्रेन दिखाई गई हैं एग्जाम्पल के तौर पर। ये एक स्टेशन है जो इससे कनेक्ट है, तो इसमें आरएफआईडी लगा दी गई है जो रेडियो सिग्नल्स को रिसीव करेंगी। अब यहाँ से कम्युनिकेशन होगा कि भाई कोई ट्रेन किस जगह से चल रही है या फिर उसको किस तरह की दिक्कत आ रही है। तो रेडियो कम्युनिकेशन दोनों तरफ़ से होगा, ट्रेनों के बीच में भी होगा, स्टेशन के बीच में भी होगा। तो स्टेशन मास्टर को ट्रेनों की लोकेशन पता चल जाएगी, लाइव ट्रैकिंग होगी और इसके ज़रिए फिर इस पूरी व्यवस्था को संचालित किया जाएगा, जिसमें जीपीएस का योगदान होना भी आवश्यक है। इसके अलावा इसमें और भी कई सारी चीजों और कई सारी सुविधाओं को जोड़ा गया है। तो विशेषताओं में अगर हम देखें तो पहला यह है कि खतरे के समय सिग्नल पासिंग को रोकना, कि सिग्नल के अंतर्गत जो भी ट्रेनें निकलनी है तो उनको किसी तरह से निकाला जाए और जो लोग गुजरने हैं उनको रोक दिया जाए। मशीन इंटरफेस या लोको पायलट ऑपरेशन सह इंडिकेशन पैनल लगाया जाएगा। ओवर स्पीडिंग की रोकथाम के लिए स्वचालित ब्रेकिंग लगाई जाएगी, क्योंकि इन ट्रेनों के अगर आप हादसे को देखेंगे तो यहाँ पर स्पीड बहुत ज्यादा होने की वजह से ऐसी दुर्घटनाएँ घटित हुई हैं, क्योंकि अचानक से फिर ट्रेन अगर बहुत तेज जा रही हो तो उसको रोक पाना संभव नहीं होता। ऐसे में कहा गया है कि अगर ऐसा सिस्टम होता तो निश्चित तौर पर जो स्थितियाँ हैं वो इतनी ज्यादा बेकाबू नहीं हो पाती। इसके अलावा लेवल क्रॉसिंग के समय ऑटोमेटिक तरीके से सीटी का बजना शुरू हो जाता है कि ताकि लोगों को पता चल सके कि ट्रेन आ रही है, और सीटी की स्पीड भी तेज हो जाती है। तो कार्यात्मक कवच से लैस दो इंजनों के बीच टकराव की जो रोकथाम है उसको एक तरह से किया जा सकता है। इसके अलावा अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन है तो एसओएस या हम कहें इमरजेंसी जो संदेश है वो भेजा जा सकता है, और नेटवर्क मॉनिटर सिस्टम के जरिए ट्रेन की आवाजाही की केंद्रीकृत लाइव निगरानी की जा सकती है। एक तरह से आप कह सकते हैं कि ट्रेन कहाँ से कहाँ की ओर आ रही है ये भी सिस्टम के जरिए पता चल जाएगा। तो ये देखा जा सकेगा कि अगर किसी एक ही ट्रैक पर दो ट्रेनें चल रही हैं तो वो कहाँ पर टकरा सकती हैं, उनको किस तरह से उस ट्रैक से अलग करना है। अब आते हैं सिस्टम की शुरुआत पर कि इसका शुरुआती दौर में परीक्षण कब किया गया था। तो 4 मार्च 2022 को इसका सफल परीक्षण देखने को मिला था।
जहाँ पर अगर उस रूट को समझे कि कहाँ से कहाँ तक किया गया तो दक्षिण मध्य रेलवे के गुल्लागुडा और चितागिद्दा रेलवे स्टेशनों के बीच में फिर इसको आजमाया गया था, जो कि सफल रहा था। इसमें क्या किया गया कि दो इंजनों की टक्कर करा करके देखा गया कि क्या वे आपस में टकरा जाएँगे। तो लगभग 380 मीटर के आसपास या 400 मीटर के आसपास फिर उन दोनों इंजनों ने, जो कि kavach system से लैस थे, उन्होंने आपस में ब्रेक लगा दिए। तो ऐसा माना करके चला जा सकता है कि जो सिस्टम है कार्य कर रहा है। इसके अलावा रेड सिग्नल के दौरान जब क्रॉसिंग का परीक्षण किया गया, उसमें भी सफलता, सफल रहा। लोकोमोटिव ने रेड सिग्नल को पार नहीं किया। इसके अलावा गेट सिग्नल पर स्वचालित सीटी की आवाज़ तेज और स्पष्ट रूप से सुनी गई। बेसिकली वही बातें हैं जिसका हमने पीछे देखा विशेषताओं में, उन्हीं का परीक्षण किया गया। इसके अलावा लूप लाइन में जब उसने प्रवेश किया तो 60 किलोमीटर के आसपास उसकी गति रही होगी प्रति घंटे के हिसाब से, जो कि कम हो गई। तो कह सकते हैं कि ये सफल परीक्षण रहा था। लेकिन चूँकि ये सभी जगहों पर उपलब्ध नहीं है, इसको धीरे धीरे लगाया जा रहा है। और लगाने की जो रणनीति हम देख लेते हैं, अगर ये लग चुका होता तो निश्चित तौर पर कारगर होता। तो रेलवे की 2022-23 के दौरान एक योजना थी कि 2000 किलोमीटर की सीमा तक इस सिस्टम को लागू कर दिया जाए और करीब चौंतीस हज़ार किलोमीटर का नेटवर्क कवर किया जाए। अभी अगर देखेंगे तो छियानवे फ़ीसद रेलवे का जो नेटवर्क है, वो भारतीय रेलवे के अत्यधिक उपयोग किए जाने वाले नेटवर्क मार्गों के तहत आता है। तो पहली प्राथमिकता होगी उच्च घनत्व वाले मार्गों पर इस सिस्टम को लगाया जाना, ताकि उन रास्तों को हम ट्रैक कर सकें या उनके अंतर्गत ट्रेनों के संचालन को रेगुलेट कर सके इस सिस्टम के ज़रिए, जहाँ पर दुर्घटना की संभावना और दुर्घटना के बाद किसी के क्षत विक्षत होने की संभावना ज़्यादा हो। तो नई दिल्ली मुंबई और नई दिल्ली हावड़ा सेक्शन पर 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्वचालित ब्लॉक सिग्नलिंग लगाई जाएगी। अगली प्राथमिकता होगी स्वचालित ब्लॉक सिग्नलिंग और केंद्री केंद्रीकृत यातायात को नियंत्रण में लाना। तीसरा है स्वचालित ब्लॉक सिग्नलिंग के साथ साथ अन्य यात्री उच्च घनत्व वाले मार्ग और चौथे चरण में फिर बाकी के जितने भी रूट बचेंगे उन सभी को इसमें कवर किया जाएगा। अब एक हमने पीछे देखा था कि सिग्नल्स की भी ज़रूरत पड़ेगी इसमें आरएफआईडी और रेडियो सिग्नल्स। तो इसमें 4G जो नेटवर्क है तो भारतीय रेलवे को 4G spectrum भी आवंटित कर दिया गया है ताकि जो संचार का माध्यम है उसमें किसी तरह की दुविधा ना आए और वो बेहतर तरीके से कार्य कर सके और ज़्यादा विश्वसनीय हो। क्योंकि अगर हमें इंटरनेट का इस्तेमाल करना है तो इंटरनेट की गति भी तेज होनी चाहिए। इसके अलावा दक्षिण मध्य रेलवे में 1455 किलोमीटर नेटवर्क रूट kavach के तहत आ जाएगा और इस पर लगभग 22 करोड़ रुपए, अभी जो नई रिपोर्ट आई है उसके तहत पता चला है कि 22 करोड़ रुपए का खर्च आएगा। पहले करीब 16।
चालीस के आसपास मान लेते इतना कुछ खर्च था, जो कि अब बढ़ गया है। तो सवाल ये था कि क्या ये सिस्टम इस दुर्घटना को रोक सकता था? क्योंकि अभी के समय ये पता चला कि उस रूट पर ये सिस्टम नहीं लगा हुआ था, इस वजह से अभी नहीं कह सकते कि कितना कारगर होता, लेकिन जितनी इसकी विशेषताएं हैं उसके हिसाब से ये पता चलता है कि अगर ये सिस्टम वहां पर मौजूद होता तो निश्चित तौर पर इस रेलवे के अंतर्गत होने वाली दुर्घटना को शायद रोका जा सकता था। इसके अलावा अगर हम सड़क मार्ग पर जाते हैं तो सड़क मार्ग पर किस तरह से दुर्घटनाओं को रोक सकते हैं, एक एग्जाम्पल है, आप इसको भी लिख सकते हैं। क्योंकि तकनीक का उपयोग हम देख रहे हैं डिजास्टर्स को रोकने के लिए, तो चूंकि सड़क पर अगर निजी वाहनों को देखें या किसी तरह के यात्री वाहनों के अलावा कमर्शियल वाहनों को देखें, तो अब जो नई तकनीक आ रही है उसमें एक और फीचर का इस्तेमाल किया जा रहा है, ADAS, A D A S, automated driver assistance system, या हम कहें एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम। तो इस सिस्टम के जरिए जो कारें हैं वो अपने आप में बेहतर तरीके से कार्य करती हैं, ब्रेकिंग लगा सकती हैं। जिस तरह से हमने रेलवे के ट्रैक पर देखा तो कार मान लीजिए स्पीड से जा रही है, उसको ऐसा लगता है कि ड्राइवर ब्रेक नहीं लगा पा रहा और आगे आने वाले समय में कुछ ब्रेक लगाने की आवश्यकता है तो रुक सकती है। अभी कुछ ही कारें हैं जिसमें इस तरह की तकनीक को लगाया गया है, इसमें कैमरे और कई सारी चीजों का इस्तेमाल किया गया है। तो ये एक एग्जाम्पल है, मतलब तकनीक किस तरह से कार्य कर सकती है, कुछ के नाम आपको पता हो। तो कई सारी ऐसी कार है जिसमें इस फीचर को डाला गया है। हालांकि तकनीक अभी के समय में देखें तो थोड़ी महंगी है, लेकिन हो सकता है आने वाले समय में इसमें और बेहतर तरीके से इसको सुधारा जाए और चीजों के साथ जोड़ करके दुर्घटनाओं को कम करने में उपयोग किया जाए। तो अब आते हैं सवाल पर। सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, kawach एक अत्याधुनिक इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली है जिसे भारतीय रेलवे को दुर्घटनाओं से बचाने के लिए डिजाइन किया गया है। दूसरा, यह एक स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली है जिसे अनुसंधान, डिजाइन और मानक संगठन यानी आरडीएसओ द्वारा स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है। तो आपको यह बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है। सही कथन की पहचान करनी है, क्या एक सही या तो फिर दोनों सही। कमेंट सेक्शन में आप इसके बारे में लिख सकते हैं कि आपका उत्तर क्या है। इसके अलावा इस विषय को लेकर के आपकी क्या राय है, क्या ये सिस्टम रोक सकता था, इतना जानने के बाद आप ये बता सकते हैं। तो आपसे मिलते हैं अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए, शुक्रिया।